बोधी सरकार 30 जुलाई को अपने तीसरे कारकाल का पहला बजट पेश करने वाली है आम आदमी से लेकर उद्ध्योग पतियों तक को इसका बेसबरी से इंतजार है इस बीच दिल्ली के वित्तमंत्री आतिशी ने वीजेपी सरकार के सामने एक डिमांड रखी है उन्होंने कहा है कि दिल्ली से दो लाख करोड रुपए केंद्र सरकार को टैक्स जाता है ऐसे में पात फीसरी टैक्स वापस दिल्ली को दिया जाना चाहिए उन्होंने केंद्र सरकार पर एक भी रुपए बजट में नहीं देने का आरोप लगाया है साथ ही दिल्ली के हग के 10,000 करोड रुपे मांगे उन्होंने तर्किया कि करनाटक सरकार को 2,000,000 करोड में से 33,000 करोड रुपे वापस मिलते है जब कि महराश्ट सरकार को 5,000,000 करोड में से 54,000,000 करोड रुपे वापस मिलते है वही 2022 तक दिल्ली की 325 करोड रुपे मिलते थे जिसे बीते वर्ष से सरकार ने बढ़ कर दिया है लेकिंगे केंदर सरकार का जो बजट है वो देश के अलग-लग हिस्सों से लोग जो टैक्स देते हैं उससे केंदर सरकार के पूरी बजट की किटी बनती है इस टैक्स की कांट्रिब्यूशन में दिल्ली के लोगों का बहुत बड़ा हिस्सा है दिल्ली के लोग 2,00,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000 उसे कुछ हिसा हमें वापस मिले बाकी सब राज्यों को केंदर सरकार अपने टैक्स का एक हिसा देती है लेकिन दिल्ली जो दो लाख करोड रुपे इंकम टैक्स देता है हमें एक रुपया भी अपने टैक्स में से वापस नहीं मिलता है बॉंबे भी एक बड़ा कॉंट्रिब्यूटर है बॉंबे पांच लाख करोड इंकम टैक्स देती है उसके में से महराष्टा की सरकार को 55,000 करोड रुपे शेर इंटैक्स मिलता है बैंगलोर भी देती है टैक्स वो दो लाख करोड का टैक्स देती है इंकम टैक्स बैंगलोर कि हमें पूरा 2,00 क्रोड दिया जाए, क्योंकि हमें भी पता है, कि देश के बहुत सारे और हिस्ते हैं, जिनको डिवलोपमिन KR जारू है, लेकिन इस 2,00 क्रोड रुपे का 5% तो दिल्ली वालों का हक है, दिल्ली वालों का अधिकार है इसलिए दिल्ली सरकार की दिल्ली के लोगों की तरफ से डिमाड है कि इस वार दिल्ली में इंफरस्ट्रक्चर एक्सपेंसे के लिए दिल्ली में अच्छा पावर इंफरस्ट्रक्चर है उसे और बहतर बनाने के लिए अच्छा रोड इंफरस् चाल से आपिलेचे चाल